तो चलिए दोस्तों अपनी क्लास को करते हैं सुरू और यहां पर मैं आपके सामने पहला सवाल लेके आता हूं कि बच्चों क्या आपको पता है कि आठ के बाद क्या आता है दोस्तों साइद आपको पता होगा आपने घिंती पड़ी होगी आपको स्कूल में सिखाय भी होगा कि 8 के बाद क्या आता है दोस्तो अगर आपको आंसर नहीं पता है तो मैं आपको टाइम देता हूँ 5 सेकंड का और हर सवाल के अंदर मैं आपको 5 सेकंड का टाइम दूँगा तो आप उस सवाल का आंसर जो है सोच के बता सकते है दोस्तो तो टाइम शुरू करता हूँ मैं अब दोस्तों आपको साइद इस सवाल का जवाब मिल गया होगा और अगर मिल गया है तो आप मेरे कमेंड में जरूर इसका अंसर दे दे और नहीं मिला है तो मैं आपको अंसर दिखा देता हूँ दोस्तों यहां पर तो दोस्तो आंसर आया अपना 9 क्योंकि आप लोगों ने पढ़ा होगा कि 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 और 8 के बाद में क्या आता है दोस्तो 9 और 9 के बाद में आता है 10 तो दोस्तो चलते हैं अब अपने दूसरे सवाल की तरफ दोस्तो अपना दूसरा सवाल आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा दोस्तो दूसरा सवाल आपके सामने है कि मकड़ी के कुल कितने पेर होते हैं दोस्तो देखा है आपने कभी अपने गर में मकड़ी को और अगर मिल् दोस्तो इसी कोई बात नहीं है और अगर आपने मकड़ी देखिये तो आपको पता होना चाहिए कि मकड़ी के कितने पेर होते है तो दोस्तो इसका अंस्वा सोच के बताईए मेरे को कॉमेंट में तो दोस्तो आपको इस सवाल का जवाब मिला या नहीं मिला लेकिन मेरा तो एक ही परपस है कि आपको इस सवालों से रूबरू करवाना और आपको इस सवालों के जवाब दिखाना तो दोस्तो अपने दूसरे सवाल का जो है जवाब यहाँ पे छुपा हुआ है और मैं इस जवाब को आपको दिखा देता हूँ तो दोस्तो जो मकडी होती है उसके जो पेर होते है वो कितने होते है दोस्तो तो वो पेर होते है आठ दोस्तो मकडी के आठ पेर होते है अपने देश का सांसत भवन है वो कहां पर है तो आपका टाइम शुरू होता है अब मुझे लगता है दोस्तों साइद आपको इस सवाल का जवाब नहीं मिला होगा और आपको पता भी नहीं होगा और आपको कभी किसी इसने बताया भी नहीं होगा दोस्तो इस सवाल का जवाब यहां पर छुपा हुआ और मैं आपको इस सवाल का जवाब बता देता हूँ दोस्तो इस सवाल का जवाब है नई दिल्ली दोस्तो आपके देश का सांसतबाउन कहां पर है दोस्तो नई दिल्ली के अंदर चले दोस्तोर अगले सवाल के तरह बढ़ते हैं दोस्तों अपना जो चोता सवाल है वो हमें क्या कहता है देखो जो अपना चोता सवाल है वो हमें कहता है कि हम गांधी जेंदी कब मनाते हैं दोस्तों अपने जो बापू है जिन्नोंने अपने देश को आजात करवाया है हम उनके बारे में बात करें दोस्तों तो मैंने आपक तो पांच सेकंड का समय देता हूं आप सोचकर जरूरू बता है चलिए दोस्तों मैं आपको इस सवाल का जवाब बता देता हूं दोस्तों हर साल दो क्टुम्बर को हम गानदी जी के जेनति मनाते हैं दोस्तो उनके जनम दिन के उपलक्स में चलिए दोस्तों पांचवज़ु सवाल की तरप बढ़ते हैं तो कटंतर दिवस कम मनाया जाता है दोस्तों दोस्तों जो अपना पांचवा सवाल है वो है गनतंतर दिवस कम मनाया जाता है दोस्तों इसका सवाल तो साइद आपको पता ही होगा आप कभी कभी दाने खाने गए होगे अपनी स्कूल में प्रेड चलती है डांस होता है कहीं सारी परतियोगता है होती है और गणतंतर दिवस के दिन बहुती मज़ा आता है दोस्तों अपने गाउं सहर के अंदर तो दोस्तों आपको पताओना चाहिए गणतंतर दिवस कम मनाया जाता है और अगर पता है आपको तो कमेंटर पे जरूर दे इसका अंसर और नहीं पता है तो अपने अंसर का इंतजार करें दोस्तों दोस्तों हर साल हम 26 जनवरी को जो है गणतंतर दिवस मनाते हैं दोस्तों चले दोस्तो सवाल के अपने वीडियो के चच्टे सवाल के तरब बढ़ते हैं दोस्तो और दोस्तो चच्टो सवाल जो है अपने पास आया है सचीन तेंदूल कर कौन है दोस्तो आपको जवाब पता होना चाहिए इस सवाल का तो अगर नहीं पता है तो सोचे जरूर चलिए मैं आपको इस सवाल का अंसर बता देता हूं दोस्तों सचिन तेंदुलकर कोन है आपको पता होगा है नहीं होगा लेकिन मेरा काम आपको पताना तो दोस्तों सचिन तेंदुलकर जो है अपने भारत के एक मात्र ऐसे क् अबारत रतन मिला हुआ है दोस्तों चलिए दोस्तों अपने वीडियो के साथवे सवाल की तरफ बढ़ते हैं और अपना साथवे सवाल है दोस्तों एक साल में कितने महिने होते हैं दोस्तों आपने कभी जनवरी फरवरी मार्च अपरेल पढ़ा है दोस्तों या फिर खेला हो मार्च अप्रेल और इसको आंसर कॉमेंड में जरूर दे और आपको पता है यह सवार हभाक तो चलिए दोस्तों मैं आपको इसका अंसर बता देता हूं दोस्तों एक साल में कितने महिने होते हैं जून चुलाई अगस सितंबर अक्टूमबर नॉवंबर तिसंबर दोस्तो ये बारा महिने होते है अपने एक साल के अंदर और दोस्तो चलिए अपने आठवे सवाल के तरफ बढ़ते है तो अपना आठवा सवाल करता है कि फुटबॉल टीम में कितने प्लेयर होते है दोस्त दोस्तो फुट्बोल की जो टीम होती है उसके अंदर 11 खिलाड़ी होती है दोस्तो किते होते हैं दोस्तो 11 हिलाड़ी होते है चलिले दोस्तो अपने वीडियो की नवे क्यूशन की तरह पापन बढ़ते हैं और मैं आपसे पूछता हूं कि अपने देश का जो राष्ट्य पक्सी है वो कौन सा है दोस्तो नवा सवाल आया है आपके सामने कि अपने देश का जो राष्ट्य पक्सी है वो कौन सा है दोस्तो इसका सवाल आपको पता इसका जवाब आपको पताऊगा अगर पता है तो कमे रहा है और दोस्तों अपने आकरी सवाल के तरफ हममठते हैं तो टेनिस गेम में कितने प्लेइर होते है दोस्तों टेनिस का जो गेम होता है उसमें कितने प्लेइर होते है इसका झूपा हुआ हूँ और déjà और उस से पहले दस्वा सवाल जो है वो है टेनिस गेम में कितने प्लैर होते है दोस्तो उसका आंसवर जो है यहां पर छुपा हुआ है दोस्तो और इस वीडियो को लाइक भी जरूर करते हैं तो चलिए दोस्तो मैं आपको इसका आंसवर पता देता हूँ दोस्तों टेनिस गेम में कितने प्लेयर होते हैं दो संधों दो स्थ्थ लेख़ए, क्लास में पिर गहला क्लास में तो इन कुछनों को आप याद करके इन तजही कुछनों को आप लोग याद करके अपने क्लास में किसी भी बच्चे से पूछ सकते हैं या फिर अपनी क्लास में खड़े होकर अपने टीचर के साथ में दूसरे बच्चों को पूछ सकते हैं इससे आपकी क्लास में ज